साम जिसका नाम सुनते ही लोगों के रौंग टेखड़े हो जाते हैं जो दुनिया का बहुत ही अनुखी जीब है इस दुनिया में 3000 से भी जादा सापों की प्रजातिया पाई जाती है जिन में से 600 से अधिक प्रजाती जहरेली होती है दुनिया के सबसे बड़े सापों में पाईथोन और एनाकॉन्ना का नाम आता है जो इंसानों को तक निगलने का शमता रगते है आज हम लोग एक बेहती आकर सक पाईथोन याने अजगर के स्पीसिस के बारे में जानने वाले है नाम ग्रीन ट्री पाईथन ये खुबसूरत से प्रजादी इंतोरेसिया के विभिन्य दिपों में और पापवानियों गीनी में पाई जाती है अपने नाम के अनुसार ये प्रजादी बरशाबनों में पेडों के उपर और जाडियों में रहना पसंद करती है इनका नाम ग्रीन पाईथन रहने के बावजूद भी इनका रंग हमेशा ग्रीन नहीं रहता ये बिभिन्य कलर के हो सकते है एक्चुली परिवेश के अनुसार इन्होंने खुद को ढालने के लिए ही समय के साथ-साथ अपना रंग चेंज करते है जनम के वक्त इनका रंग यलो या मडून होता है फिर मैच्योर होने के साथ-साथ ये अपना रंग अपने माहल के अनुसार चेंज कर लेती है जिसे ओंटोजेनेटिक चेंज कही जाती है एक्जाम्पल के तोर पे इनका ब्राइट ग्रिन कलर इनको पेडों की पत्तियों के बीच इनको छुपे रहने में मदद करती है जिस वयसे छोटे जानवरे के नजर में ये नहीं पड़ती और आसानी से इनका शिकार बन जाती है एक पूर्ण वयस का मेल ग्रीन ट्री पाइथन की ओसत लंबाई डेर सुसे लेकर 180 सेमी तक होती है और इनका वजन होता है 1100 से 1400 ग्राम फी मेल्स मेल से थोड़ी ज्यादा लंबी और भाड़ी होती है ग्रीन पाइथन्स छोटे छोटे चूहे पक्षी पक्षियों के अंडे खाके जिन्दा रहते है शिकार करते वक्त ये बिना हिले एक ही जगह पे घंटों तक इंतजार करती है जैसे ही शिकार करीब आती है बिजली की रपतार से उन पे जपट पड़ती है और अपनी कुंडली में जखर लेती है ग्रीन ट्री पाइथन के इतने आकर्शकड़न की वज़से अपने घर में पेट बना के रखना बहुत को पसंद है जिस कारण से इनकी स्मगलिंग बढ़ गई है और जंगलों से इनकी तादत घट गई है आयू सी एन ने इस रेट लिस्ट में सामिल किया है दुनिया के बिभिन जूलोजिकल पार्ट में इनकी ब्रेडिंग करा के इनकी तादत बनाने की कोशिश किया जाड़ा है लेकिन कुछ भी हो यह पर जाती आज भी इन दुनियाशी के जंगलों की सोभा बढ़ा रही है आपको आज का वीडियो कैसा लगा यह हमसे जरूर शियर कीजिएगा कमेंट करके और आगे आप कौल सी चानल पर के उपर वीडियो देखना चाते है यह भी हमें जरूर बताएगा अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को प्लीज लाइक शियर और सब्सक्राइब जरू कर दीजेगा और अगली वीडियो जल्दी आने वादी तब तक टेक केर